23 मई साल 2017 मुंबई का एक अपार्टमेंट जहाँ पर एक पुलिस इंस्पेक्टर की बीवी की लाश पड़ी हुई है, खून से लथपथ, और बगल में पुलिस इंस्पेक्टर का बेटा बैठा हुआ है और वो अपनी माँ के खून से फर्श पर लिख रहा है I am tired इसने मुझे परेशान कर दिया है, मैं थक गया हूँ, मुझे पकड़ लो और लटका दो। साथ ही बनाता है एक स्माइली फेस। अब आखिर उस अपार्टमेंट में उस रात ऐसा क्या हुआ कि इंस्पेक्टर की बीवी का मर्डर हो गया, वो मरी पड़ी हुई है, फर्श पर खून ही खून है, साथ ही साथ बेटा वहाँ पर मौजूद है। उस रात कौन अंदर आया, कौन था जिसने उस लेडी का कत्ल किया और इंस्पेक्टर साहब उस वक्त कहाँ थे, और अगर बेटा अपनी माँ की लाश के पास था तो वो क्या कर रहा था, और ये जो खून से उसने इतना सब लिखा इसके पीछे उसका मकसद क्या था। तो दरअसल शीना बोरा मर्डर केस की जांच कर रहे इंस्पेक्टर दयानेश्वर गनौरे अपनी बीवी दीपाली के साथ और अपने बेटे सिद्धांत के साथ मुंबई में रहा करते थे। लाइफ अच्छी खासी चल रही थी, एक इंस्पेक्टर थे वो, इतने बड़े केस की जांच भी कर रहे थे और साथ ही साथ अपने घर परिवार पर भी ध्यान देते थे। अब ऐसे में जब इनका बेटा बड़ा होता है, बारहवीं की परीक्षा पास कर लेता है, उम्र होती है उसकी इक्कीस साल। अब ये सोचते हैं कि बेटे को आगे क्या करना है। सिद्धांत से पूछा भी जाता है, बहुत सारी चीज़ें पता की जाती हैं कि क्या करना चाहते हो आगे, क्या चीज़ तुम क्या बनना चाहते हो, तुमने अपनी लाइफ के बारे में क्या सोचा है। इस पर सिद्धांत के पास कोई जवाब नहीं रहता, तो जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चे का दाखिला इंजीनियरिंग कॉलेज में करा देते हैं। लेकिन वहाँ पर सिद्धांत का मन नहीं लगता, उसका पढ़ाई में बिल्कुल मन नहीं लगता, ना वो कॉलेज ही जाता। अब दीपाली और ज्ञानेश्वर सिंह को, माफ़ करिएगा, ज्ञानेश्वर गन्नौरे को लगता है कि अब कुछ तो हमें अपने बच्चे को कराना होगा, इसके करियर के लिए कोई पढ़ाई तो करानी होगी, कॉलेज में दाखिला करवाना होगा, अब ये इंजीनियरिंग तो कर नहीं पा रहा है, तो फिर इसका एडमिशन बीएससी में करा दिया जाता है। और जब इसकी माँ का कत्ल होता है तो ये बीएससी में पहले ईयर का छात्र होता है। कुछ दिन स्कूल अपने कॉलेज जाता है, लेकिन फिर धीरे धीरे इसकी वही, इसका जो सिद्धांत है उसका रवैया वही हो जाता है। कॉलेज नहीं जाना, किसी से बात नहीं करना, अपने कमरे में बैठना, घूमना फिरना, एक तरीके से आवारागर्दी करना। अब जो दीपाली है वो बार बार अपने बच्चे को आगे बढ़ाने की कोशिश करती है। जैसे हर माँ बाप होते हैं, वो चाहते हैं कि उनका बच्चा लाइफ में कुछ करे, अपना एक करियर बनाए, इसीलिए वो लोग हमसे भी पूछते हैं, अपने बच्चों से पूछते हैं, साथ ही साथ खुद भी कुछ ऐसे निर्णय ले लेते हैं जो हमारे लिए सही भी साबित होते हैं। कभी कभार ऐसा होता है, बहुत से केसेस हमने सुने हैं जिसमें माँ बाप के डिसीजन जो हैं कई बार ऐसा हुआ भी है कि सही नहीं होते, लेकिन जनरली अगर पेरेंट्स हमारे लिए कोई ऐसा निर्णय ले रहे हैं तो ज़्यादातर केस में वो सही ही साबित होता है। अब इसी तरीके से जब सिद्धांत कुछ नहीं बता पाया अपने माता पिता को कि वो क्या करना चाहता है, तो उन लोगों ने इंजीनियरिंग कराई। उसके बाद जब उससे लगा कि वो बच्चा है, नहीं समझ पा रहा, अभी कॉलेज भी नहीं जा रहा, शायद उसका मन नहीं लग रहा, तो उसे बीएससी में एडमिशन दिलवा देते हैं। लेकिन अभी भी सिद्धांत का रवैया वही होता है। तो दीपाली बार बार कोशिश करती है कि उसे पूछे, उसे पढ़ाने की कोशिश करे, कोचिंग ज्वाइन कराने की कोशिश करे। बार बार वो पूछती है, अच्छा आज टेस्ट था, क्या हुआ, कौन सा टीचर आया। अब लगातार जब दीपाली अपने बच्चे की लाइफ में घुसने की जब कोशिश कर रही थी, तो सिद्धांत को ऐसा लगा कि उसकी माँ उसको, उसके ऊपर हावी हो रही है, बार बार उसको हर चीज़ के लिए टोक रही है। और इसी सिलसिले में तेईस मई के दिन जो ज्ञानेश्वर गन्नौरे हैं वो दीपाली को बोलकर जाते हैं कि देखो आज मेरी कुछ मीटिंग है, तो मुझे अपने दोस्त के साथ भी बाहर जाना है, तो मैं डिनर वहीं से करके आऊँगा, तुम और बच्चे कर लेना। अब दिन में सब कुछ ठीक ही रहता है। इधर जो सिद्धांत है वो अपने पापा से मिलकर आता है, उनके ऑफिस जाता है, वहाँ उनसे मिलता है, फिर वापस घर आता है दोपहर में, और उसी दिन उसका रिजल्ट आना होता है। अब जो दीपाली है, जैसे ही वो घर आता है, खाना वगैरह ये लोग खाते हैं, फिर दीपाली उससे पूछती है कि तुम्हारा रिजल्ट का क्या हुआ, कैसा रहा, कि, क्या, मतलब कितने मार्क्स आए, क्या हुआ। अब लगातार जो दीपाली पूछ रही थी, जो सिद्धांत है वो सारी चीज़ें अवॉइड कर रहा था, उसका मन नहीं था कि वो अपनी माँ से बात करे। लेकिन दीपाली को लगा कि शायद वो फेल हो गया है, शायद उसने अच्छा काम नहीं किया या उसके नंबर अच्छे नहीं आए, इसलिए वो बता नहीं रहा। दीपाली ने उस पर बार बार उससे बातचीत करना जारी रखा, उससे पूछना जारी रखा कि मुझे बताओ क्या रिजल्ट आया है। और इसी इसी चीज़ों में, मतलब इन्हीं चीज़ों में जिस तरह से दीपाली पूछ रही थी, जो सिद्धांत गनौरे है वो बहुत आग बबूला हो गया, गुस्से में तिलमिला गया और उसने एक चाकू उठाया और उससे लगातार अपनी माँ पर अटैक करना शुरू कर दिया। अपनी माँ पर इस कदर उसने अटैक किया कि उसे होश ही नहीं था कि वो उसे मार रहा है या उस पर हमला कर रहा है जिसने उसे जन्म दिया है। लगातार वो दीपाली के गले पर पांच बार अटैक करता है और दीपाली अपने आप को बचाने की कोशिश करती है और इसी वजह से जो सिद्धांत है उसकी हथेली पर भी थोड़ी सी चोट आ जाती है। लेकिन सिद्धांत नहीं रुकता, अपनी माँ पर अटैक करता रहता है, पांच बार उसे गले पर वार करता है और दीपाली वहीं पर दम तोड़ देती है, उसकी मौत हो जाती है। उसकी जो लाश है वो फर्श पर पड़ी रहती है। कुछ देर सिद्धांत वहाँ पर बैठा रहता है, अपनी माँ की लाश को देखता है, फिर खून से, जो खून वहाँ पर था लाश का, उससे वो लिखता है कि इसने परेशान कर दिया है मुझे और मेरे पापा की ज़िंदगी इसने दयनीय बना दी है, मैं थक गया हूँ, मुझे पकड़ लो और लटका दो। साथ ही एक स्माइली फेस भी बना देता है। अब आप जो तस्वीर देख रहे हैं ये वही तस्वीर है, इसी तरीके से ये फर्श पर ये सारी चीज़ें लिख देता है। लिखने के बाद ये नहाता है, अपने आप को साफ करता है, कपड़े अपने निकाल कर रखता है अलमारी से, फिर एक बैग लाता है, उस बैग में अपने कपड़े रखता है, सामान पैक करता है, दो लाख रुपए घर में कैश रखे थे वो लेता है और फिर वहाँ से निकल जाता है और जो गेट है उसे बाहर से बंद कर देता है, लॉक कर देता है।
अब वहाँ से निकलने के बाद ये सीधे स्टेशन जाता है, स्टेशन से पर ट्रेन पकड़ता है। ट्रेन पकड़ने ते वक्त ये टिकट भी नहीं लेता, बिना टिकट के ये सवारी करता है और वहाँ से सूरत होते हुए सीधे पहुँच जाता है जयपुर। अब जयपुर पहुँचने के बाद इसे लगता है अब मैं बच गया, मुझे तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, मम्मी से छुटकारा मिल गया। यहाँ आने के बाद होटल बुक करता है स्टेशन के पास ही और वहाँ पर रहना शुरू करता है। अब इधर जिस रात ही यानी 23 मई 2017 को जिस रात ही दीपाली का कत्ल किया गया, उसके बेटे ने उसे मारा, उसी रात को जब दानेश्वर गनौरे वापस आते हैं तो वो देखते हैं घर पर ताला लगा हुआ है। अब उन्हें लगता है कि हो सकता है जो बच्चे हैं और जो मेरा बच्चा है और जो मेरी बीवी है दोनों बाहर गए हों, कुछ खाने पीने गए हों, मूवी देखने गए हों, तो इसलिए वो बाहर बैठते हैं, बाहर इंतज़ार करते हैं, बीच बीच में फ़ोन भी मिलाते हैं, लेकिन फ़ोन का कुछ पता नहीं, फ़ोन मिलता भी नहीं है। अब उन्हें समझ नहीं आता क्या करें। और देर होती है, टाइम बीतता जाता है, लगातार टाइम बीतता है, बज जाते हैं रात के दो। जब रात के दो बजते हैं तो उन्हें टेंशन होती है क्योंकि वो समझ जाते हैं कि दोनों में से किसी का फ़ोन भी नहीं मिल रहा है, और तो और फ़ोन छोड़ो, मतलब किसी भी तरीके से कोई आस पड़ोस के लोग भी नहीं बता पा रहे हैं, कुछ मैं जानता भी नहीं हूँ। अब वो इधर उधर हाथ पैर मारना शुरू करते हैं तो उन्हें शू रैक के पास चाबी मिलती है घर की। अब उन्हें लगता है कि अगर ये लोग बाहर गए हैं तो यहाँ पर चाबी रख के जाने वाली कौन सी बात है, और फ़ोन भी नहीं उठा रहे। लेकिन अपने मन में उनको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कुछ अनहोनी तो नहीं हो गई। वो डरते डरते दरवाज़ा खोलते हैं, जब अंदर जाते हैं तो उन्हें दिखता है कि फर्श पर उनकी बीवी दीपाली की लाश पड़ी हुई है और साथ में कुछ लिखा हुआ है खून से और एक स्माइली फेस भी बना हुआ है। अब ये सब देख के वो फ़ोन वगैरह देखते हैं, देखते हैं जो उनका बेटा है उसका फ़ोन तो वहाँ पर है लेकिन बेटा कहीं भी नहीं है। पुलिस को बुलाया जाता है, पुलिस आती है, पुलिस जांच पड़ताल करती है तो पहले सबको लगता है बाहर से कुछ लोग आए, लुटेरे आए हैं जिन्होंने ऐसा किया। लेकिन जब बेटे का फ़ोन घर पर रहता है, बेटे की अलमारी वगैरह चेक की जाती है, देखा जाता है कपड़े वगैरह भी नहीं है, तो जो दानेश्वर सिंह है उनको भी डाउट होता है, क्योंकि वो भी तो पुलिस में ही थे, तो उन्हें भी डाउट होता है कि हो ना हो इस पूरे मामले में मेरे बेटे का लिंक ज़रूर है। और साथ ही साथ जो बाकी पुलिस वाले वहाँ पर आते हैं जांच के लिए, उन्हें भी लगता है कि पहले बेटे को ढूंढना ज़रूरी है क्योंकि वही लापता है यहाँ पर, को उसके अलावा और कोई था भी नहीं आपके घर में, वो आता जाता है, वो रहता है आपके घर में, तो उसके अलावा पहला शक हमारा उसी पे जा रहा है क्योंकि वो गायब है। अब उसको ढूंढने के लिए जांच पड़ताल की जाती है, लेकिन वो तो जो जयपुर भाग आया था, यहाँ पर एक होटल में रह रहा था, फ़ोन भी अपना छोड़ के गया था कि जिससे उसे ट्रेस भी नहीं कर पा रहे थे। लेकिन एक गलती करता है सिद्धांत गनौरे, जिसकी वजह से वो पकड़ा जाता है। दरअसल जयपुर में जब वो जिस होटल में रुका था वहाँ पर वो अपना फेसबुक का लोकेशन, माफ़ करिएगा, फेसबुक जो है वो ऑन कर लेता है और इसी के ज़रिए पुलिस को फेसबुक के ज़रिए उसकी लोकेशन मिल जाती है, क्योंकि उस पर नज़र, उसके लिए जितने भी उसके सोशल मीडिया थे उन्हें पुलिस निगरानी में तो रख ही रही थी। और जैसे वो फेसबुक वगैरह ओपन करता है पुलिस को उसकी लोकेशन मिलती है, पुलिस सीधे राजस्थान पुलिस को अलर्ट करती है, जयपुर पुलिस को बोला जाता है। और पुलिस को जब पता लगता है, जयपुर पुलिस को तस्वीर वगैरह भेजी जाती है, वो हर उस होटल में पहुंचते हैं, आसपास के जो स्टेशन के पास जितने भी होटल थे वहाँ पर तस्वीर दिखाकर लोगों से पूछते हैं तो पता लगता है कि ये लड़का जिस होटल में ठहरा हुआ है, कमरा नंबर भी पता लग जाता है और जाकर पुलिस उसे अरेस्ट कर लेती है और फिर मुंबई पुलिस को उसे सौंप दिया जाता है। अब इसके बाद जब सिद्धांत गनोरे को पुलिस पकड़ती है, उससे पूछताछ की जाती है, उससे सारी चीज़ें निकलवाई जाती है, तो बड़ी आसानी से वो सब कुछ बता देता है। उसके चेहरे पर पछतावा भी नहीं था, कोई डर भी नहीं था। वो सीधे सीधे बोलता है कि इस औरत ने मुझे और मेरे पिता को परेशान कर दिया था, हमारी ज़िंदगी लाचार बना दी थी, इसलिए मैंने उसे मार दिया, मैंने इस पर पांच बार चाकू से अटैक किया। पुलिस के सामने वो बाकायदा इस तरीके से स्टेटमेंट देता है, बिना डरे हुए, बिना किसी संशय में, और एक तरीके से उसे अपनी माँ को मारने का ज़रा भी पछतावा नहीं था। इस मामले में जब दानेश्वर गनौरे से बात की बातचीत की जाती है तो वो भी यही बोलते हैं कि उन्हें भी इस चीज़ से बहुत डिसअपॉइंटमेंट है, उन्हें नहीं लगा था कि उनका बेटा इस हद तक जा सकता है, वो ऐसा भी कुछ कर सकता है। और जब इस पूरे केस को लेकर उस वक्त डॉक्टर से बात की गई, जितने साइकियाट्रिस्ट डॉक्टर होते हैं, जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने भी यही कहा कि इस लड़के को देखते हुए जिस तरह से पुलिस ने इससे जांच पड़ताल की और जैसे ये जवाब दे रहा है, इससे ये तो नहीं लगता कि ये बहुत एक मेंटल स्टे, इसकी जो मेंटल स्टेबिलिटी है वो बहुत बेकार है या इसके ऊपर कोई परेशानी है, ये नॉर्मल लड़का ही है। लेकिन शायद इसको बार बार जो पोक किया जा रहा था या इस पर बहुत, इसे ऐसा लग रहा था इस पर इसकी माँ बहुत सारी चीज़ें थोप रही हैं, तो ये उसे बहुत बुरी लग रही थी और इसीलिए इसने अपनी माँ को मौत के घाट उतार दिया।